हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। अभी मैं कहाँ जा रही हूँ आप वही सोच रहे होंगे ना। अभी मैं जा रही हूँ हमारे गांव। अभी मेरी जो जेठानी है वहाँ पे बैठी है और नैना है। मेरी जेठानी आई थी तो ये वीडियो तो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, तो मैं दूसरे वीडियो में थोड़ा सा क्लिप में रखी हूँ बना के, तो मैं वही वीडियो आपके साथ शेयर कर दूँगी। अभी ये रास्ते में हम बस में जा रही थी, बस एकदम खाली है जैसे देख सकते हो आप। मेरे पीछे दो चार लोग बैठे हैं और साइड में जैसे कि जेठानी और नैना और मेरी जो भांजा है वो और मेरी जेठानी का लड़का जो भतीजा है वो वो बैठे हैं। तो जा रहे थे तो मैं सोची कि आप हमारा गांव का रास्ता आपके साथ शेयर कर दूं। और <clears throat> तो मैं यहाँ पे जा रही थी, देख लीजिए पूरा एकदम जंगल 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 के बीच में रो, रोड है, तो एकदम अच्छा लगता है ग्रीनरी ग्रीनरी जैसा। आ, मैं मतलब मैं जहाँ पे रहती हूँ वहाँ से दो किलोमीटर का दूरी है हमारा, सॉरी दो किलोमीटर नहीं, दो घंटे के रास्ता है। जाने से दो घंटा लग जाता है, रास्ते में दो घंटा लग जाता है, दो घंटे से ज़्यादा ही लग जाता है। बस का बाइक से जाओ तो दो घंटा लग जाता है, लेकिन बस में जाओ तो ज़्यादा थोड़ा सा हो जाता है, क्योंकि बस मिलता है या नहीं मिलता है। ऐसे तो बोलो तो दो घंटे के रास्ता है। तो फिर गुड मॉर्निंग सबको। और ये दूसरे दिन का वीडियो है, जैसे कि मैं शुक्रवार को गई थी और शनिवार का वीडियो है। और अभी मेरी मम्मी बैगन तोड़ रही है और नैना वहाँ पे खड़ी होके <laughs> बैगन पकड़ रही है और मेरी भतीजी है। सब मैं अभी मेरी मायके में हूँ, ससुराल मायका हमारा एक गांव में है। तो बैंगन थोड़ा सा हुआ है तो मैं सोच मैं बोली कि मम्मी उसको तोड़ के लाओ, उसको पोड़ के खाएंगे, मतलब कि उसको जो गैस चूल्हा पे मतलब उसको पोड़ के खाएंगे। तो मतलब ताज़ा ताज़ा सब्जी पोड़ के खाने में ना एकदम अच्छा लगता है। वहाँ पे टमाटर लगा है, फिर मिर्ची, फिर मतलब हमारा होता है ना कि खेती बाड़ी का काम है तो हमारा ना सब्जी ज़्यादा खरीदने का नहीं नहीं पड़ता है, क्योंकि हमारा सब मतलब खुद का खेत में मतलब बाड़ी में लगा लेते हैं। वहाँ पे बैंगन लगा है, साइड में टमाटर और हरी मिर्च थोड़ा थोड़ा ही लगा है। तो देख लीजिए कितना एकदम ताज़ा ताज़ा और फ्रेश फ्रेश बैंगन है। फिर अदरक है, मतलब टमाटर अदरक, फिर वो आगे लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है, कद्दू का एक पेड़, एक छोटा सा पेड़ है और साग है। फिर वहाँ पे टमाटर का पेड़ है, फिर वहाँ पे साग है, साइड में धनिया का पत्ता लगा हुआ है। ऐसा मतलब छोटा छोटा छोटे छोटे मतलब थोड़ा थोड़ा करके सब कुछ लगाते हैं घर में खाने के लिए। तो अदरक भी। और अब ये नैना तो चली गई, ये मेरी भतीजी है खड़ी हुई है, वो देख लीजिए। <laughs> वो एकदम ना बात करती है जैसे बड़े लोग बात नहीं करते, वो ऐसे ही करती है। और यहाँ पे जो क्या होता है, मुर्गी है, मुर्गा मुर्गी जो भी बोलो, वो वो यहाँ पे खा, खाना खाने के लिए मतलब वो जो क्या घूमने के लिए आए हैं तो मेरी भतीजी ना वो मुर्गी को देख के खाना खाती है, सब करती है। तो वहाँ पे खड़ी है और हमारे घर के पास एक भैया है, उनका बेटा है, वहाँ पे खड़ा है। तो दोनों भाई मतलब <laughs> बे खड़े होके देख रहे थे। तो मैं मैं सोची कि आपके साथ थोड़ा सा share कर दूँ मेरी पहला वीडियो तो। और ये आम का पेड़, आम का पेड़ में क्या उसको बोलते हैं, वो जो हमारा वहाँ पे तो बोल बोलते हैं, वो आ गई। और देख लीजिए मेरी भतीजी की नटंकी, वो वो <clears throat> मैं उसको बोली कि जैसे बुढ़ा बुढ़ी चलते हैं वो थोड़ा सा चल के दिखाओ। हमारे घर के पास एक लेडी है तो ऐसे लकड़ी पकड़ के चलती है, तो वो ही दिखा रही है मेरे को ऐसे चल चल के। बहुत बात करती है। मैं ऐसे तो उड़िया में बोलती है, आपको समझ में नहीं आएगा, मैं मेरे को ऐसे लगता है। कभी मैं उसके बात सुनाऊंगी। <laughs> ऐसे बहुत नौटंकी करती है और बहुत भी बात करती है। मैं जब का मैं जब कल आई ना, इतना सारा रोई, इतना सारा रोई, वो ना एकदम मेरे को छोड़ने का मन नहीं करता, बहुत रोई। तो यहाँ पे ये हमारा घर है, मायका, मेरा मायका ये है। तो तो यहाँ पे ये जो ये पीछे की जो दीवार दिख रही है वो हमारा किचन है, जो मिट्टी का मिट्टी का घर है, तो वो किचन है। तो देख लीजिए वो बहुत नौटंकी करती है और बहुत भी बात कर रही थी। तो ऐसे करके मैं उस थोड़ा सा आपके साथ share कर लिया। I hope आप सबको अच्छा लगेगा। अच्छा लगेगा तो like कर देना, share कर लेना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ये मेरी मम्मी है, वहाँ पे बना रही है जो है ना चने का साग, इस सीजन में मिलता है ना खेत में, आपको किसी किसी को पता होगा, किसी किसी को नहीं पता है। हाँ, हमारा वहाँ पे च, च, जो धान का खेत में जो चना उगाते हैं वो चने का साग है। साइड में सीम है, <clears throat> वो माँ गई थी लाने के लिए, तो मेरी जो मम्मी है वो गई थी लाने के लिए, तो वो लेके आई है। सीम है और आलू और ये क्या और भी वो सबको सीम का सब्जी बनेगा और जो खेत से चने का साग वो बनेगा। तो माँ ना ये सब मतलब काट के रख देती है। फिर ये मेरी जो साइड में गई ना वो मेरी भाभी है, तो वो भाभी बना लगी, तो मैं सोचा कि थोड़ा सा शूट कर लूँगी, मतलब जितना शूट कर पाई वो कर लिया। आप देख लीजिए थोड़ा थोड़ा। और कभी मैं जाऊँगी गाँव ना जाऊँगी, क्योंकि हमारे गांव में मार्च महीने में मेला लगता है, मतलब मार्च जो होली के होली से पहले जो पहला दिन है वो हमारे गांव में मेला लगता है, एकदम बड़ा सा मतलब मेला है। मैं जिस दिन जाऊंगी ना आपके साथ share कर लूँगी। तो वही सब मेरी माँ जो साग को एकदम अच्छे से बारी बारी के से कट देती है, फिर वो भाभी बना लेंगी। तो फिर हमें उसके साथ चाव मतलब जो वाटर राइस होता है ना हमारे गांव में, मतलब गांव में ना होता है ना सुबह सुबह वाटर राइस और उसके साथ साग और जो बैगन है, मतलब सब मतलब एकदम गांव का मतलब पता होगा, गांव का स्टाइल बहुत अच्छा लगता है। तो वही सब, तो मैं वहाँ पे वो सब मतलब जैसे कि खा, खेत का जो साग होता है, जो चने का साग, फिर उसके बाद जो पेड़ से मतलब पेड़ से तोड़ के जो बैंगन ला के जो पोड़ के खाने में जो टेस्ट होता है ना, वो टाउन नहीं मिलता। तो मैं जब जाती हूँ ना, ऐसे ही खाती हूँ। तो मैं आई हूँ, जैसे कि बेटी आई है तो मम्मी ने कितने सारा खाना बनाई है। जैसे कि खाना बना खा लिया, वो दिखा रही है, क्या आपको पता है, वो है जो ताल है ना, ताल को फिर खा के उसको रख देते हैं ना, फिर उसको हमारे यहाँ पे टांकू बोलते हैं, पता नहीं क्या बोलते हैं। फिर मैं ससुराल आ गई थी, ये मेरी ससुराल का छोटा सा क्लिप है जो बंदर टमाटर, कच्चा टमाटर खा रहा था तो मैं यहाँ पे खड़ी थी तो थोड़ा सा सोची कि शूट कर दूँ तो फिर मैं शाम को आ गई थी तो शाम को आई तो ये माँ जो जो होता है ना टांकू बोलते हैं हमारा वहाँ पे पता नहीं, वो जो ताल का है ना, जो ताल खाते हैं उसके बाद वो उसका जो बीज है ना, वो छोड़ के रख देते हैं ना, फिर उसके अंदर से ऐसे जैसे दिखाई ना वो बनता है तो उसके अंदर चावल और जो पोहा होता है ना, उसको मिला के मिक्स करके उसको बनाते बड़ा टाइप का, एकदम टेस्ट लगता है।
मेरे साइड आसारी।
किसी ने खाया है तो मेरे को comment करके ज़रूर बताइए। तो ये गया अग्नि देवता के लिए। पहले ना हमारा गाँव में क्या होता है ना, कुछ भी बनाओ पहले अग्नि देवता खा मतलब अग्नि देवता के लिए देते हैं, फिर उसके उसके बाद जो कुल देवता है उनको देते हैं, फिर बाद में जो खाता है। तो मैं यहाँ पे निकाल रही हूँ नैना के लिए। नैना नहीं, नैना अकेली नहीं खाएगी, मेरी जो मामा का लड़की का लड़की आई है छोटी सी, आपको दिखाऊँगी, वो साइड में देखो भाभी के पास खड़ी है, वो आई है तो नैना लेके जा रही है वहाँ पे खाने के लिए, तीनों मिलके, मतलब मेरी भाभी का लड़की और <laughs> मेरी मेरी लड़की और मेरी जो मामा का जो लड़की का लड़की है, सब आए हैं वहाँ पे बैठ के खाएंगे। तो मैं वहाँ पे बैठ के सोची कि आपके साथ थोड़ा सा share कर दूँ। और एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बनता है टांकू, हमारा वहाँ पे तो टांकू बोलते हैं, जैसे होता है ना बेटी घर में आई है बहुत सारा खाना बनाए, तो ऐसे बनता है, हम बना के मम्मी ने दिए है। मैं, मैं दो तीन साल से खाई नहीं थी, तो मैं बोली कि माँ मेरे को वही बना, मतलब वही ला के दो, लेकिन हमारे घर में नहीं था, जो मेरी बड़ी पापा के घर में वो था, ताल ताल था, तो उसको आके फिर उसको हान के, जैसे लकड़ी हानते ना, उसको हान के उसके अंदर से जो आता है उसको बना बनाते हैं। देख लीजिए <laughs> तेल का पन्नी में माँ कैसे तल रही है। माँ तो ऐसे, जो मेरी मम्मी है वो ऐसे ही तलती है, मैं तो माँ बोलती हूँ, जो भी आप समझे। तो थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा क्योंकि साइड में छोटा सा देख लीजिए कितना प्यारा सा चूल्हा है, जो मेरी जो भतीजी के लिए सुबह सुबह उठता है ना, उनके लिए खाना बनाने के लिए इतना, मतलब गैस भी है लेकिन चूल्हा पे खाना बनाने के लिए हमारा तो चूल्हा पे बनता है, गैस भी बनता है वहाँ पे बड़ा बनाने के लिए।
बड़ा बनाने के लिए पुदीना का पत्ता, धनिया का पत्ता और फिर जो करी लीव्स, प्याज फिर उसके साथ थोड़ा सा अदरक, लहसुन सब मिला के वो रखे हैं, उसको मिक्स नहीं किए हैं मतलब मिक्स करेंगे। तो पहले वो टंकू का पीठा बना देते हैं, फिर ताल का पीठा बना देते हैं, फिर बाद में उस, उसके बाद बड़ा बनेगा। तो ऐसे सब बना के फिर हम लोग खाना खा के फिर और कुछ शूट नहीं किया, मेरे को ऐसे लगता है कि और कुछ भी शूट करना भूल गई शायद। तो फिर उसके बाद मैं क्या की यहाँ पे देख लीजिए मेरी भतीजी।
जल्दी दबा
तो चलिए उसके बाद थोड़ा सा सुनो।
तू
तू
राम कर हेलो।
तू तू आई तो बहुत सारा मस्ती कर रहे हैं। अभी शाम, रात का टाइम हो गया, शाम मतलब पीठा बने, अभी डांस कर रहे हैं, देखिए उसका डांस कैसे कर रही है। मम्मी के पास खड़ी होके बैठी है, मेरी माँ का रूम ये है, हम बैठी है और भाभी कुछ बाहर कर रही थी तो हम तीनों में, मेरी मम्मी, नैना और मेरी <laughs> भतीजी देख लीजिए डांस कर रही है। छोटा बच्चा है ना, मतलब एकदम से देखो कंबल फंबल ओढ़ के बेड एकदम गंदा करके रख दिए। मतलब मस्ती दोनों बहनें मिलके ना मस्ती हो, मस्ती करते हैं, फिर उसके साथ झगड़ा भी करते हैं। पता है आपको, मैं वहाँ पे भैंसों ओवर दे रही हूँ, <laughs> नैना यहाँ पे बैठ के देख के हंस रही है। एक मेमोरी हो जाता है, रह जाता है, मतलब क्या बोलते हैं, <laughs> ऐसे तो इतना मस्ती करते तो मस्ती करते पता नहीं चलता, मतलब बाद में वो सब याद नहीं रहता।
चंद्री कुमारी।
लेकिन ऐसे ना वीडियो पे हम, मैं ना अभी मैं कभी कभी सोचती हूँ, जब मैं नैना का पैर देख लिया शर्मा गई, उसका नटंकी मत पूछिए, इतना नटंकी कर दिए, देखो वो कैसे करती है। तो मेरे को अच्छा लगता है, वो बहुत <laughs> प्यारी प्यारी बात करती है। मैं किस दिन उस आपको सुनाऊंगी, उड़िया में बोलेगी, फिर भी आप सुन लेना। देखो उसका दादी को कैसे के, दादी को कितना प्यार कर रही है, मार रही है ऐसे ऐसे देखो। <laughs> तो चलिए हमारा छोटी छोटी खुशियाँ के साथ, खुशी के साथ आप शामिल हो जाइए और ऐसे ही सपोर्ट कीजिएगा। सपोर्ट कर लो भाई मुझे, सब्सक्राइब कर लो, मेरे को सपोर्ट कीजिए, मैं थोड़ा सा आगे बढ़ सकूँ। आप सपोर्ट करोगी तो सब कुछ हो सकेगा। तो चलिए हमारा ये इवनिंग का जो प्यारी प्यारी खुशियाँ है आप उसके साथ एंजॉय कीजिए। मैं आपके साथ मिलती हूँ, थोड़ी मिलती हूँ क्या मैं, देखो ये मेरे सामने आ गई, क्या कर रही है ऐसे बोल के सामने आ जाती है, बहुत नौटंकी करती है। आप किस दिन मैं आपको सुनाऊंगी। तो चलिए आप एंजॉय कीजिए। मैं।